वेलकम बच्चों। कई बार हम लोगों की ज़िंदगी में ऐसा होता है कि कोई चीज़ बार बार जब रिपीट होता है तो उससे हम उबने लगते हैं और हम कुछ अलग चाहते हैं। इसी तरह का यहाँ पे एक पोएम दिया हुआ है जो कि यह बच्चा शहर में रहता है और शहर की ज़िंदगी से ऊब जाता है और वह गांव की ज़िंदगी की कल्पना करने लगता है। तो इसी तरह का ये पोएम है। आइए देखते हैं हम लोग ये कौन सा पोएम है। इस पोएम का नाम है The Town Child, शहर का बच्चा। चैप्टर 9 है और यह क्लास 5 की इंग्लिश बुक है। इसमें यह पोएम दिया हुआ है। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। मैं दुलार चंद दास स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। आप सभी को बहुत बहुत थैंक्स, आप हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। तो हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। I live in the town in a street, it is crowded with traffic and feet. मैं एक शहर की एक गली में रहता हूँ। शहरों में बहुत सारी गलियाँ होती हैं, इसीलिए बतला रहा है कि मैं एक शहर की गली में रहता हूँ। It is crowded with traffic, यह भीड़ से भरा हुआ है, गाड़ियों की भीड़ और लोगों की भीड़ से भरा हुआ रहता है। शहर में बहुत सारी गाड़ियाँ होती है, बहुत सारे लोग होते हैं, इसलिए वहाँ पे हमेशा भीड़ लगी रहती है। There are buses and motors and trams, I wish there were meadows and lambs. कि वहाँ पे शहरों में बहुत सारी बसें होती है, बहुत सारी मोटर गाड़ियाँ होती है और बहुत सारी ट्राम्स होती है। ट्राम्स गाड़ी आप लोगों को बड़े शहर में मिलेंगे, जो मेट्रोपॉलिटन सिटी होता है उसमें आपको मिलेंगे देखने के लिए, छोटे शहरों में नहीं मिलेंगे। और ये बच्चा जो है ये विश करता है, मतलब ऐसा इच्छा करता है, वो मेडोज की विश करता है। मेडोज मतलब एक घास का मैदान हो और वहाँ पे बहुत सारी भेड़ बकरियाँ चर रही हो, उसके बच्चे चर रहे हो। लैम्प्स मतलब होता है भेड़ के बच्चे। The house is all wet in a row, there is smoke everywhere that I go. कि यहाँ पे शहरों में जितने भी घरें हैं सब लाइन बाय लाइन बनी हुई है और यहाँ पे जिधर भी जाता हूँ मुझे सिर्फ धुआं ही धुआं मिलता है। गाड़ियों के धुआं और बड़े बड़े कल कारखाने होते हैं शहरों में, उसके धुआं मिलते हैं। शहरों में बहुत सारी गंदगियाँ होती है, इसीलिए बतला रहा है कि एवरीवेयर दैट आई गो, कि जहाँ भी मैं जाता हूँ मुझे सिर्फ धुआं मिलता है। I don't like the noise I hear, I wish there were woods very near. कि मुझे यहाँ के शोर शराबा, यहाँ की आवाज़ें जो बहुत तेज़ तेज़ आवाज़ें होती है वो मुझे सुनना पसंद नहीं है। I wish there were woods, और मैं इच्छा करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं एक ऐसी जगह रहूँ जहाँ पे नज़दीक में ही जंगल हो। वुड्स मतलब जंगल, नज़दीक में ही जंगल हो। There is only one thing that I love and that is the sky far above. यहाँ पे सिर्फ ये एक ऐसी चीज़ है जिसे मैं पसंद करता हूँ, वह है यहाँ की खुली हुई आकाश, आसमान, जो कि बहुत दूर दिखाई पड़ता है। मुझे सिर्फ और सिर्फ ये आसमान ही पसंद है। There is the plenty of room in the blue for castles of clouds and me too. There is the plenty, plenty का अर्थ होता है बहुत सारा, प्रचुर मात्रा में। रूम का मतलब यहाँ पे हो जाएगा जगह। वहाँ पे आसमान में बहुत सारा जगह है। ब्लू, ब्लू मतलब blue sky, sky blue colour का होता है, इसलिए ब्लू बतला रहा है कि आसमान में बहुत सारी जगह है। For castles of clouds, clouds के रहने के लिए, बादलों के रहने के लिए बहुत सारी जगह है और मेरे लिए भी बहुत सारी जगह है। यहाँ पे यह पोएम समाप्त हो जाती है और इस पोएम को जो लिखा है उनका नाम है आयरन थॉम्सन। आइए देखते हैं कि इस पोएम में क्या क्वेश्चंस दिए हुए हैं।
इस चैप्टर में कुछ न्यू वर्ड्स दिए हुए हैं जिसे पढ़कर आप याद कर सकते हैं, इसे याद कर लेंगे, आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। और इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है 1 नंबर में, आंसर दिस क्वेश्चन। यहाँ पे बच्चों ने बनाने की कोशिश किया है, स्कूल से बताया गया होगा, शॉर्ट में बनाया गया है। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 2 में आप देख रहे हैं, इसमें से एक पजल दिया हुआ है और इसको यहाँ पे ढूंढना है, वर्ड्स ढूंढना है और उस वर्ड्स को ढूंढकर नीचे में जो दिया हुआ है यहाँ पे भरना है। जैसे कासल्स हो गया, loud, row, tram, town, house, room, bus, ये सब यहाँ से मिला हुआ है। यहाँ पे एक तो नहीं दिया हुआ है, जो कि यहाँ पे ये होगा ट्रैफिक, ये जो दिखाई दे रहा है ये लास्ट आई नंबर में जो है ट्रैफिक होगा। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 3 में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है और यहाँ पे भरा हुआ है street, trams, houses, noises, he wants to see lamps, sky, plenty of room और कासल्स ऑफ क्लाउड्स, यहाँ पे इस तरह से भरा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 4 में रिमिंग वर्ड्स दिया हुआ है, जिसमें से ये वर्ड्स दिया हुआ है और ये वर्ड्स जो है आपको पोएम से लेना है और यहाँ पे अवन वर्ड मतलब आपको खुद से लिखना है। जैसे कि यहाँ पे भरा हुआ है स्ट्रीट और फिट हो गया, पोएम में दिया हुआ है और यहाँ पे आपको कुछ लिखा हुआ है लेकिन आपको मीट लिख देना है, M double E T meet, ये जो है रिमिंग वर्ड हो जाएगा। और बाकी सब तो सही भरा हुआ है, trams, lamps, games, row, go, bow, here, near, dear और लव, एबव और डव। इस तरह से आपको क्वेश्चन नंबर 4 कंप्लीट हो जाएगा। और फिर क्वेश्चन नंबर 5 में यहाँ पे जो भरना है आपको यहाँ पे वो दिया हुआ है यहाँ ऑप्शन में, जैसे कि फेमिनाइन हो गया और यंग वंस उसके बच्चे हो गए, ये फीमेल हो गया और लिविंग प्लेस वो कहाँ रहते हैं इसके बारे में दिया हुआ है, तो यहाँ पे ऑलरेडी भरा हुआ है। बुल का काव हो गया, इसका बच्चे को काफ बोलते हैं और यहाँ यह शेड में रहती है। Dog, beach, puppy, kennel, horse, mare, colt हो गया, कोल्ट यहाँ पे दिया हुआ है, कोल्ट, और स्टेबल में रहता है ये। लायन, लाइनेस, कब, ये डेन में रहता है। पिग, सॉ, पिगलेट, पिगरी और कॉक, कॉक, हैन, चिक, कूप हो गया। ड्रैक, डक, डकलिंग और यहाँ पे कुछ गलत भरा हुआ है, यहाँ पे वाटर हो जाएगा। आप यहाँ पे जो वाटर देख रहे हैं ये यहाँ पे आ जाएगा, ये इनका घर जो है वाटर हो गया। इस तरह से इसका क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो जाएगा। और इसका मेन क्वेश्चन है, चलिए मैं उसका आंसर आप लोगों को बना के दिखा देता हूँ। यह चैप्टर 9 का question answer. Answer this questions. Where does the child live? The child lives in a street of a town. Does the child like noise? No, he does not like noise. What is the only one thing that the child loves in the town? The only one thing that he loves is the sky far above. Where is the plenty of room? There is the plenty of room in the blue sky. Which vehicles does the child see in the town? Buses, motors and trams are the vehicles which he sees in the town. तो यहाँ पे ये चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाती है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।